हेलो एवरीवन, भाई कैसे हैं आप सभी? I am sure कि सब हैं भाई मस्ती में, क्योंकि त्योहार का टाइम भी तो है। तो सभी वैसे तो मुझे पता है कि त्योहार के मूड में हैं भाई, पढ़ने के मूड में सब नहीं है, बट आपको तो पता है भाई आपकी क्लास बड़ी क्लास है, नाइन्थ क्लास है, टेंथ क्लास है, तो उसमें भाई आप पूरा टाइम वेस्ट तो कर नहीं सकते। तो यहाँ पर जो आपको बच्चों ये छुट्टी मिली है, इनका उठाओ पूरा फ़ायदा और पूरी प्लानिंग करो कि लाभ जो आपके तीन चार महीने बचे हैं, चार भी नहीं कहेंगे बल्कि तीन महीने जो बचे हैं, उसमें आप क्या ऐसा कर सकते हैं कि आपके एग्ज़ाम में आए बहुत अच्छे मार्क्स। अब उसके लिए देखो बहुत ज़्यादा कुछ करने की ज़रूरत नहीं है। मैं ये नहीं कहूँगी कि आप दिन रात जुटे रहो या जैसे कि आपके आसपास के लोग कहते हैं कि भाई पढ़ो पढ़ो, ये बहुत ख़ास एग्ज़ाम है, फेल हो जाओगे, ऐसा हो जाएगा। तो भाई अपने माइंड पर बहुत ज़्यादा प्रेशर डालने की ज़रूरत नहीं है। क्यों नहीं है? क्योंकि अभी आपके पास टाइम है, तीन महीने हैं, तो आज से ही अगर आप अपनी प्रिपरेशन करोगे तो आपको लास्ट टाइम में ऐसे भागने की ज़रूरत नहीं पड़ेगी और उसमें आपको फिर ना घबराने की ज़रूरत है, ना टेंशन लेने की ज़रूरत है कि भाई हम कैसे एग्ज़ाम करेंगे या किस तरह का क्वेश्चन आएगा या कैसे सॉल्व करेंगे। तो आज से ही अपनी तैयारी शुरू कर दो और थोड़ा-थोड़ा पढ़ना शुरू हो जाओ। आज जो मैं आपको टिप्स बताऊंगी बच्चों, वो आपको फॉलो करने हैं अपनी रिवीजन में, अपनी पढ़ाई में, और फिर आप देखना कितना बेनिफिट आपको मिलेगा। तो बिना टेंशन, बिना डर के आप अपने एग्जाम में इवन 95 और मोर देन 95 भी ले सकते हो। देखो सिर्फ पढ़ना ऐसा नहीं होता कि हम सिर्फ बुक पर झुके रहें और हमें पता भी ना हो कि क्या सिलेबस है, किस डायरेक्शन में पढ़ना है या कैसे तैयारी करनी है, बस जो क्वेश्चन आया उसको निकालते गए, सॉल्व करते गए। ऐसे नहीं करना है भाई, स्मार्ट वे में तैयारी करनी है। तो सबसे ज़रूरी चीज़ जो एक एग्ज़ाम की प्रिपरेशन के लिए मोस्ट इम्पोर्टेंट है, सबसे ज़रूरी देखो क्या होता है, सबसे ज़रूरी है एग्ज़ाम की प्रिपरेशन के लिए हम टिप्स करेंगे धीरे धीरे, बट उसके बाद इससे पहले एक इंटरेस्टिंग बात बताती हूँ आपको। देखो एक बार एक ऐसी एक्टिविटी कुछ लोगों को दी गई थी ब्रेन से रिलेटेड, यानी उनको Maths के सम दिए गए थे और जब उनको Maths के सम दिए गए तो उनका क्या करवाया गया, उनका सीटी स्कैन करवाया गया। और जब उनका सीटी स्कैन करवाया गया तो उनका माइंड और उनके माइंड की नर्व्स ना बहुत तेज़ी से काम कर रही थी। तो अगर हम कहीं पर बड़े आराम से बैठे भी हैं ना, तो आराम से बैठे हुए अगर हम Maths को सॉल्व कर रहे हैं ना, तो ये सोच लो कि हमारे जो ब्रेन की है वो कितनी सारी नर्व्स इकट्ठी काम कर रही हैं। यानी कि जो Maths है ना वो हमारे ब्रेन को भाई सुपर एक्टिव बनाता है। तो इसीलिए Maths के लिए तो कम से कम डरने की ज़रूरत नहीं है। बाकी सब्जेक्ट में नहीं कह सकती मैं कि आप कितना रट्टा लगाते हो, कितनी क्रैम करते हो, भाई Maths में लेकिन आप अच्छे से प्रैक्टिस कर लोगे तो भी आपको 95 या उससे अबव लेने से कोई नहीं रोक सकता। बट आजकल भाई बच्चों को इतना डर लगता है, I am not sure कि क्यों लगता है कि उन्होंने Maths का क्या बना लिया, एक फोबिया बना लिया है, है ना। क्या बना लिया? एक फोबिया कि हमें तो भाई मैथ से डर लगता है, और ये डिक्शनरी में एक वर्ड भी शामिल करवा दिया है डर डर के, मैथोफोबिया, कि भाई मैथ को देखकर डरना। और मैं बता दूं कि मैथ्स को देखकर वो ही डरते हैं जो डेली प्रैक्टिस नहीं करते या चीज़ों को नहीं समझते, है ना। जब हम एक दिन में सडनली सोचेंगे कि पूरा एग्ज़ाम का हम तैयारी कर लें और अच्छे नंबर आ जाएं, तो बच्चों ऐसा तो हो नहीं सकता। तो डेली हमें प्रैक्टिस करनी है, चीज़ों को सीखना है, समझना है, तभी हम सक्सेसफुल हो पाएंगे भाई मैथ्स में। और मैथ्स से ईजी सब्जेक्ट कोई भी नहीं है। अब आप में से तो कुछ बच्चे सोच रहे होंगे कि ये कौन सी भाई अजीब सी बात है, हमें तो बहुत डिफिकल्ट लगता है। लेकिन मैं आपको बता दूं बच्चों, मैथ्स में तो आपको कोई क्रैमिंग नहीं करनी, कोई बड़े-बड़े आपको आंसर नहीं लिखने, सिर्फ छोटे-छोटे फॉर्मूले याद करने हैं और उनकी अंडरस्टैंडिंग करनी है और आपका क्वेश्चन आपके सामने। सिर्फ आपको बेसिक अंडरस्टैंडिंग की ज़रूरत है, ठीक है। तो मैथ से डरना नहीं है, आज के टिप्स फॉलो करने हैं और देखना है कि फिर आपके मार्क्स कैसे इम्प्रूव होते हैं। तो फर्स्ट सबसे इम्पोर्टेंट बात क्या है? To know about your syllabus and resources. अब देखो आपका कितना सिलेबस रिड्यूस हो गया है, ठीक है। कुछ बच्चे अभी भी ऐसे हैं जिनको पता ही नहीं है कि कौन सा सिलेबस रिड्यूस हो गया है, कौन सा पोर्शन आ रहा है या कौन सा पोर्शन नहीं आ रहा। अब आप ही बताओ कि अगर हमें यही नहीं पता कि जो हम पढ़ रहे हैं वो एग्जाम में आएगा या नहीं आएगा या कितने नंबर का आएगा, यही नहीं पता, तो हम तैयारी कैसे कर सकते हैं। तो सबसे पहली प्लानिंग तो ये करो कि अपना पूरा सिलेबस निकाल कर देखो। हम पहले भी अपनी क्लासेस में डिस्कस कर चुके हैं सिलेबस के बारे में कि भाई कौन सा पोर्शन डिलीट हो गया है या कौन सा टॉपिक डिलीट हो गया है और कौन सा टॉपिक कितने मार्क्स का है। तो अगर आपने अभी भी सीरियसली नहीं लिया इन चीज़ों को तो थोड़ा सीरियसली लो और जो हमारा पुराना वीडियो उसको देखो कि कौन सा टॉपिक डिलीट हो गया है, कौन सा टॉपिक कितने नंबर का है और कौन से टॉपिक में से भाई हमारे केस स्टडी वाले क्वेश्चन आएंगे। तो पूरे सिलेबस को एक बार अच्छे से देखकर उसकी पूरी समझ तैयार कर लो कि भाई कौन सा टॉपिक कितने मार्क्स का। इवन अब मैं सोचूं कि मुझे फर्स्ट चैप्टर बहुत अच्छा लगता है और मैं सारा दिन बैठ के फर्स्ट चैप्टर ही करती रहूं और बाद में पता चले कि भाई फर्स्ट चैप्टर तो सिर्फ आना था फोर मार्क्स का और जो हमारा ज़्यादा मार्क्स का आना था एप्लीकेशन ऑफ ट्रिग्नोमेट्री, उस पर हमने टाइम ही नहीं लगाया, है ना। तो सबसे पहला काम क्या करोगे, get to know about syllabus कि हमारा सिलेबस क्या है, कितना पोर्शन आएगा, कितना डिलीट हो गया है, किस चैप्टर में से कितने मार्क्स का है, ठीक है। और उसमें भी कहाँ पर शॉर्ट आएंगे, कहाँ पर लॉन्ग आएंगे। हमने इसमें ट्रिग्नोमेट्री और एप्लीकेशन ऑफ ट्रिग्नोमेट्री में किया था कि ट्रिग्नोमेट्री का पोर्शन थोड़ा कम हो गया है, एप्लीकेशन ऑफ ट्रिग्नोमेट्री का ज़्यादा हो गया है। तो बच्चों इन चीज़ों को ध्यान रखना कि किस में से कितने मार्क्स का आएगा, तो उसी मार्क्स के अकॉर्डिंग करनी है प्रिपरेशन।
दूसरा रिसोर्सेज, कुछ बच्चे क्या करते हैं कि पहले तो पूरा पढ़ते नहीं है, फिर बाद में उनको क्या लगता है कि अब किस बुक से पढ़े, फिर उनका जो फ्रेंड उनको जो बुक सजेस्ट करता जाता है वो बाजार से ला ला कर पूरा ढेर लगा देते हैं कि ये भी अच्छी है, वो भी अच्छी है, वो भी अच्छी है। तो भाई ऐसे ढेर नहीं लगाना है, ठीक है। आपको अब तक पता लग जाना चाहिए कि किस बुक से आपको पढ़ना है। और मैं आपको बताऊं कि सबसे अच्छा तैयारी का, अगर आप सीबीएसई बोर्ड के हैं तो सबसे अच्छा जो तरीका है, सबसे अच्छी जो बुक है वो है NCERT आपके लिए, क्योंकि जो पेपर बनता है वो NCERT के बाहर से नहीं आता। तो आप NCERT करो बिल्कुल अच्छी तरह, ठीक है। उसके बाद NCERT का एग्जाम्पलर है, उस एग्जाम्पलर को करो बहुत अच्छी तरह से। फिर जो सीबीएसई बोर्ड ने सैम्पल पेपर्स दिए हैं उन पेपर को सॉल्व कर करके देखो। उसके बाद और भी प्रैक्टिस करनी है तो भाई जो प्रीवियस ईयर के पेपर्स होते हैं ना, उनको निकाल निकाल के उनकी प्रैक्टिस करो। बाजार में हमें बहुत कलरफुल बुक दिख जाती है कि टेन टॉप मोस्ट क्वेश्चन जो आएंगे ही आएंगे, वो भी अच्छी होती है, मैं ये नहीं कहती कि वो ख़राब हैं, बट जब हमारा माइंड डिस्ट्रैक्ट होना शुरू होता है और हम बुक्स की तरफ भागते हैं ना, तो फिर हमारा ध्यान पढ़ने में नहीं लगता। फिर हम सो कभी एक बुक उठाकर बैठते हैं, कभी दूसरी बुक उठाकर बैठते हैं, और फिर समझ ही नहीं आता कि किस बुक में से क्या करें। और कई बार तो अलग-अलग बुक्स में भाई अलग-अलग लिखा रहता है, उसमें फिर हम क्वेश्चन में कंफ्यूज हो जाते हैं कि इस बुक में तो ऐसे था और उस बुक में ऐसे था। तो अगर अभी आपने डिसाइड नहीं किया है कि कौन सी बुक से पढ़ना है तो डिसाइड कर लो एक दो दिन में और अपनी उसी बुक को फिक्स रखो और उसी से ही तैयारी करनी है भाई, ठीक है। क्योंकि अब हमें क्या लेना है, इंपॉर्टेंट इंपॉर्टेंट चीज़ों को लेना है। समझ तो हम बहुत चुके, सारा सिलेबस पूरा हम कर चुके हैं अपना। अब जो टाइम है वो है भाई इंपॉर्टेंट चीज़ों को करने का, ठीक है। तो सबसे पहले जानिए अपना सिलेबस कि क्या सिलेबस है, फिर दूसरा रिसोर्स की कौन सी बुक से पढ़ना है, ठीक है। जब आप पूरा तैयार कर लेंगे अपना कि भाई ये बुक है और ये सिलेबस है, तो फिर भाई पढ़ने जुड़ जाइए कि मुझे ये चीज़ें तो कवर करनी ही है। और फिर भी अगर आपको लगता है कि अब टाइम बच गया, मैंने सब करना है, कर लिया है, तो फिर लास्ट में बच्चों आपको उठाने हैं प्रीवियस ईयर के पेपर या जो सैम्पल पेपर्स होते हैं, वो अलग-अलग बुक्स में बहुत तरह के सैम्पल पेपर होते हैं, तो वो सैम्पल पेपर्स भी आप ले सकते हो, ठीक है। उसमें मान लो एक सैम्पल पेपर सॉल्व किया, दूसरा किया, उसमें आप टाइम भी नोट कर सकते हो कि ये सैम्पल पेपर कितने टाइम में कंप्लीट हो रहा है या इसमें कौन सा नया क्वेश्चन है, उसको अलग से नोट कर सकते हो, है ना। तो ये सारी चीज़ें आपको रेडी रखनी है। तो ये तो हुई भाई फर्स्ट बात। क्या बात हुई कि हमारा सिलेबस और रिसोर्स। अब दूसरी बात है भाई कंट्रोल योर एनवायरनमेंट। अब आप सोचोगे कंट्रोल योर एनवायरनमेंट का क्या मतलब?
आप में से मतलब जो बॉयज़ हैं वो तो देखते हो जैसे ही पढ़ने बैठे आपका दोस्त बुलाने आ जाता है, है ना। फिर उस दोस्त के साथ बातें करते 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 कब आपके दो तीन घंटे निकल जाते हैं, या फिर दोस्त कहता है चलो भाई यहाँ तक मेरे साथ चलो, और उसके बाद साथ जाकर दो तीन घंटे छुट्टी पढ़ाई से। तो भाई ये डिस्ट्रैक्शन अवॉइड करने हैं। दोस्त के साथ आप बहुत घूम लिए, पूरा साल निकल गया है, लेकिन अब जो महीने रह गए हैं ना भाई वो सिर्फ बुक्स के साथ टाइम स्पेंड करने के हैं। मैं ये नहीं कहूँगी कि जो दोस्त है उनका काम सिर्फ टाइम ख़राब करना होता है, लेकिन आप अपने दोस्तों को भी बताइए और ख़ुद भी समझिए कि भाई अब ये जो टाइम है ना वो पूरा स्टडी को देने के लिए है। जो दोस्त हैं भाई वो एक टाइम तक ही आपके साथ रहते हैं, बट पढ़ाई आपके साथ हमेशा रहेगी। जो मान लो आपका कभी सेकंड थर्ड क्लास में दोस्त था वो हो सकता है आज ना हो, या फोर्थ फिफ्थ में था आप पूरा टाइम उसके साथ घूमते थे, हो सकता है वो अब ना हो आपके साथ, या जो अब आपकी क्लास में हो सकता है दो साल बाद वो आपकी क्लास में ना हो। ठीक है, तो दोस्त क्या है एक टाइम लिमिट के लिए ही बनते हैं और उस टाइम वो बहुत इंपॉर्टेंट भी लगते हैं कि भाई इस दोस्त से अच्छा कुछ नहीं है। बट फिर भी आपको ये समझना है कि भाई ये जो तीन महीने हैं बच्चों वो बहुत इंपॉर्टेंट है आपके लिए, और इस इम्पोर्टेंट टाइम में आपको सिर्फ और सिर्फ टाइम देना है बुक्स को। तो कोई भी आपको बुलाने आए, कोई भी आपको डिस्ट्रैक्ट करने की कोशिश करे तो उसको क्लियरली कहो कि नहीं भाई तीन महीने बाद मिलेंगे। ठीक है, तो आपने और भी जैसे कई बार जो स्पोर्ट्स में जो मेडल जीतते हैं ना, अक्सर उनकी स्टोरीज आती हैं स्पोर्ट्स के टाइम में, या फिर अलग-अलग लोगों की कई बार स्टोरी पढ़ी होंगी, तो वो यही कहते हैं कि उन्होंने अपने गोल को अचीव करने के लिए अपनी सारी चीज़ों को छोड़ दिया फॉर अ टाइम पीरियड। कि कोई किसी चीज़ की प्रिपरेशन कर रहा था तो उससे एक साल पहले, छः महीने पहले या चार महीने पहले उन्होंने सारी चीज़ों को छोड़ के सिर्फ उस पर ही फोकस किया। तो ऐसे ही बच्चे हमारे एग्ज़ाम हैं, हमें लगता है कि एग्ज़ाम हर साल आते हैं तो हर साल ही ऐसा करना होता है, बट वो हमारी लाइफ का स्टेप भी तो है ना, हर एक स्टेप फिर अगले स्टेप पर बढ़ते हैं हम। तो टेंथ में जब आप अच्छा करोगे तो आप में और कॉन्फिडेंस आएगा और आप अपने लाइफ में और अच्छा करोगे भाई। अब यहाँ पे जो एनवायरनमेंट में है ना, इसमें और भी चीज़ें हैं, सिर्फ फ्रेंड ही नहीं है। एक और बहुत ख़ास चीज़ है भाई, फ़ोन। ठीक है, फ़ोन आजकल मुझे पता है कि बहुत ज़रूरी चीज़ हो गई है और पढ़ाई में भी इसका बहुत ज़्यादा रोल है, लेकिन पढ़ाई के साथ-साथ डिस्ट्रैक्शन में भी रोल है। तो आपको खुद डिसाइड करना है कि आपको जो इम्पोर्टेंट चीज़ें हैं वो ही फ़ोन पे देखनी हो और जहाँ से आप डिस्ट्रैक्ट हो रहे हो वो चीज़ें छोड़ दो। यानी कि अगर आपको लगता है कि जो आपका फेसबुक अकाउंट है उस पर आप बहुत ज़्यादा टाइम स्पेंड करते हो भाई, तो उसको थोड़े दिनों के लिए रोक दो। ठीक है, तो ऐसे डिस्ट्रैक्शन फ़ोन में पढ़ाई से रिलेटेड तो ठीक है कि आप कोई तरीका सीख रहे हो या समझ रहे हो, लेकिन उसके अलावा जो आप टाइम वेस्ट करते हो वो बिल्कुल नहीं करना। ना तो बातें करने में करना है किसी से, ना ही आपको किसी और तरह के उस पर करना है, लाइक फेसबुक और ऐसे, उन सब चीज़ों को दो तीन महीने के लिए भाई बिल्कुल हटा दो, ठीक है। उसके बाद फ़ोन पर बातें करने का, मुझे पता है कि आप में से बहुत सारे ऐसे हैं कि एक बार जो फ़ोन लगाया जान पे तो भाई दो घंटे आराम से इधर की बात उधर की बात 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 करते। बच्चों ये two hours, one hours, even fifteen minutes भी आपके लिए बहुत ज़रूरी है, ठीक है। तो फ़ोन हो गया एक डिस्ट्रैक्शन, फ्रेंड्स हो गए, और भी बहुत सारे हैं। कई बार क्या होते हैं फैमिली मेम्बर्स भी, है ना, उनको लगता है कि चल अभी तो एग्ज़ाम में बहुत देर है। कुछ फैमिली मेम्बर ये भी कहते हैं कि चलो एग्ज़ाम में अभी टाइम है कि चलो यहाँ चल पड़ते हैं, या इस रिश्तेदार के चले जाते हैं, या उस रिश्तेदार के चले जाते हैं। तो भाई ये चीज़ें भी नहीं करनी है थ्री मंथ्स के लिए। क्लियरली आपको ही बताना है सबको कि भाई हमारे एग्ज़ाम है, हमें प्रिपरेशन करनी है और पूरा फोकस उसी चीज़ पर ही लगाना है। कोई आपका छोटा बहन भाई हो जो आपको तंग करता हो, उसको भी थोड़े टाइम के लिए दूर रखो कि भाई पढ़ना है। आप सोचोगे कि ये तो बड़ी छोटी-छोटी बातें, इनसे फ़ायदा होता है, भाई इनसे बहुत फ़ायदा होता है। आप सोचो कि एक जगह आप घूमने गए हो, कहीं मूवी देख कर आए हो, तो तीन घंटे तो आपने घूमने या मूवी में ही लगा दिए, बाकी दो घंटे वो मूवी हमारे दिमाग में वैसे ही चलती रहती है, है ना, पढ़ने के मूड में हम आ ही नहीं पाते, तो पाँच घंटे खराब हो गए उससे। तो इस टाइम जब आपके एग्जाम को बहुत कम टाइम लग गया, पाँच पाँच घंटे खराब करना भाई बिल्कुल भी अच्छी बात नहीं है। तो दूसरी चीज़ क्या करोगे, अपने एनवायरनमेंट पे कंट्रोल और अपनी आसपास की चीज़ों को बिल्कुल अच्छी तरह अरेंज करना कि आपका टाइम बिल्कुल वेस्ट ना हो। चलिए नेक्स्ट देखते हैं भाई हम। नेक्स्ट है रिवीजन। रिवीजन बहुत ज़रूरी है। अब तक आपका सारा सिलेबस हो चुका है, हो चुका है ना, सारा का सारा सिलेबस हो चुका है। और सिलेबस में से भी आपको पता है कि कौन सा पार्ट आपको आता है और कौन से पार्ट में डिफिकल्टी है, है ना। तो जो इजी पोर्शन है, आपको लगता है इजी है, हमें आता है, तो भाई उसको थोड़ा सा साइड में रखो और वो पोर्शन निकालो जो कि ज़्यादा मार्क्स का है और आपको लगता है कि अभी भी उसमें थोड़ी सी प्रॉब्लम है, तो उसको पूरा सॉल्व कर करके देखो, ठीक है। यानी कि ऐसे नहीं कि बुक लेकर ऐसे बैठ गए और भाई हम पढ़ाई कर रहे हैं। Maths में तो बुक देखकर बैठने का कोई मतलब ही नहीं है। यानी कि Maths में भाई जहां आप बैठे वहां आपका हाथ भी चलना चाहिए, क्योंकि हाथ भी चीज़ों को लर्न करता है। पता है आपको, कई बार आप जब बहुत प्रैक्टिस करते हो और कोई भी चीज़ लिखते हो ना, तो कहीं गलती आ जाए तो आपका हाथ अपने आप रुक जाता है और उसको पता लग जाता है कि भाई ये चीज़ गलत है। तो जब भी पढ़ने बैठो क्या करो, हमेशा रिटर्न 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 करो। तो जो हार्ड चैप्टर है उसको पहले पूरा कर करके देखो एक बार में, फिर उसके बाद आपको लगता है चलो एक बार तो ये हो गया, अब थोड़ा थोड़ा समझ में आया, फिर उसको दोबारा करो, फिर उसको तीसरी बार करो। तीसरी बार आपको लगेगा कि हाँ अब समझ आ गया, फिर आप उसको थोड़ा शॉर्ट में कर सकते हो, ठीक है। कोई भी जैसे मान लो Maths का आप कुछ प्रूव कर रहे हो, पहली बार में आपने पूरा सब लिखा उसके बारे में, बाद में आप उसको थोड़ा शॉर्ट में लिख सकते हो कि इसमें ऐसे ऐसे प्रूव करने से भाई हमारा आंसर आ जाएगा।
उसके बाद जब आप नेक्स्ट टाइम और उसको रिवाइज करने चलो तो फिर उसको थोड़ा सा और शॉर्ट कर लो, और उसके बाद जब रिवाइज करो तो उसके मेन मेन पॉइंट ले लो और मेन मेन पॉइंट लेकर कहीं लगा लो अपने सामने कि आपको दिखता रहे कि ये जो क्वेश्चन था जो मुझे कभी डिफिकल्ट लगता था, इसमें ये पॉइंट है और इन पॉइंट पर ध्यान देकर ये क्वेश्चन सॉल्व हो जाएगा। तो ऐसे छोटे-छोटे आप अपनी दीवार पर लगा सकते हो कार्ड टाइप के बनाकर, ठीक है। जैसे मैंने ट्रिग्नोमेट्री में भी आपको बताया था कि कुछ बच्चे कहते हैं कि बार-बार हमें फॉर्मूले भूल जाते हैं, हम फॉर्मूले याद नहीं रहते, तो उसमें भी मैंने कहा था भाई जो फॉर्मूलेज हैं उनको जहां आप पढ़ते हो उसके सामने एक दीवार पर लगा लो या फिर अपनी स्टडी टेबल पर रखो कि वो ना चाहते हुए भी आपकी नज़रों के सामने रहें, है ना, कि आप ना चाहो उनको उठाना पढ़ना तो भी वो आपके सामने रहें और आपको दिखते रहें। और इसमें एक और अच्छी बात है, मान लो आपको कहीं जाना हो, ट्रैवलिंग करनी हो, तो उन कार्ड्स को साथ ले जाओ, साथ ले जाओ, या फिर जो आपने इंपॉर्टेंट पॉइंट लिखे हैं उनको साथ ले जाओ, उनको आप देखते रहो, पढ़ते रहो। भाई ये करने से चीज़ें ही आप अबव 90 लोगे। ये सोचोगे कि बहुत टाइम है अभी आराम से रेस्ट करते हैं, फिर तो भाई टाइम सारा ही निकल जाएगा, ठीक है। तो रिवीजन के लिए क्या करना है, सबसे पहले पूरा का पूरा चीज़ों को लिख लिख कर देखना है, कम से कम 2 बार 3 बार। उसके बाद आप थोड़ा शॉर्ट में लिखना शुरू कर सकते हो चीज़ों को, जब आपको वो चीज़ें आ जाएंगी, ठीक है। तो रिवीजन का तरीका हुआ बार बार के लिख कर देखना। ये मत सोचना कि अब सर्दियां हैं तो ऐसे हाथ बांध कर रजाई में और ऐसे ऐसे बैठ के क्वेश्चन को देखते रहेंगे और समझ आ गया। तो जितना जल्दी वो ऐसे ऐसे समझ आएगा ना, उतना जल्दी वो गायब भी हो जाएगा, ठीक है। तो अपने हाथ निकालने हैं रजाई से और लिखना है, ठीक है। चलें आगे देखिए क्या है भाई। आगे है देखो पॉजिटिव एटीट्यूड, ये भी बहुत ज़रूरी है। अभी तो जैसे जिन्होंने तैयारी नहीं की ना, वो लास्ट टाइम में जब भागेंगे तो फिर नेगेटिविटी दिमाग में बहुत आने लग जाती है कि पता नहीं कैसे होगा, कितने नंबर आएंगे, या फिर आपके आसपास के लोग आपको प्रेशराइज करेंगे कि वो देख कितना पढ़ रहा है दिन रात, तू बिल्कुल नहीं पढ़ता, तेरे नंबर नहीं आएंगे, या दीदी इतना पढ़ती थी, भैया उतना पढ़ता था, वो सब टॉप कर गए, तुम रह जाओगे। तो भाई इन चीज़ों को बिल्कुल नहीं सुनना है, ठीक है। अपनी तैयारी करनी है अच्छी तरह, क्योंकि इन बातों का जवाब मुंह से नहीं दिया जा सकता, इनका जवाब दिया जा सकता भाई अपनी तैयारी से और अपने स्कोर से, जो आपका स्कोर आएगा या जो रिजल्ट आएगा उसी से ही आप ये जवाब दे सकते हो। तो हमेशा क्या रखें, पॉजिटिव एटीट्यूड। पॉजिटिव एटीट्यूड मतलब यू कैन डू, ठीक है, हर कोई कर सकता है। ऐसा नहीं है कि कई बार क्लास में बहुत होता है, ये लगता है ना कि ये तो इंटेलिजेंट है, इसके तो आ ही जाएंगे, और जो जिसके 50 या 60 आते हैं उसको लगता है कि नहीं मेरे तो इतने ही आएंगे, मैं मेरे हमेशा ही इतने आए हैं, अब भी इतने आएंगे। ऐसा कुछ नहीं होता भाई, ठीक है। कभी किसी के 50 भी आते हैं, कभी किसी के 80 भी आते हैं, और कभी 40 वाले के 90 भी आते हैं, 95 भी आते हैं, इवन 100 भी आते हैं।
सिर्फ डिफरेंस किस चीज़ का है? पॉजिटिव एटीट्यूड का और भाई प्रिपरेशन का, ठीक है। हम मोटिवेट होकर खूब बैठ जाएं और सोचें कि हमारे तो भाई एग्ज़ाम में इतने नंबर आएंगे, तो पॉजिटिव एटीट्यूड और हार्ड वर्क, ठीक है, दोनों चीज़ें मिलाकर आप किसी भी लेवल पर जा सकते हो। मतलब ऐसा नहीं कि 95, 98, 99, 100 कितना भी अपना स्कोर कर सकते हो, ठीक है। तो हमेशा क्या रहना है, हाईली मोटिवेटेड और पढ़ने के लिए एनर्जेटिक। ये ना हो कि फोर्सफुली पढ़ाना पड़े कि बच्चों पढ़िए, वो काम नहीं करने हैं। अब आप इतने छोटे बच्चे नहीं हो कि आपको कहना पड़े पढ़ने के लिए, तो अपने आप मोटिवेटेड रहिए, अपने दिमाग में हमेशा ये रखिए कि हमारे एग्ज़ाम आने वाले हैं, हमें प्रिपरेशन करनी है और कैसे करनी है। अब मैं ये क्वेश्चन कर चुका हूँ, अब मुझे नेक्स्ट करना है या इस क्वेश्चन को वैसे करना है, तो भाई ये टाइम आ गया अब, ठीक है। तो ये हुआ पॉजिटिव एटीट्यूड कि कभी भी नेगेटिविटी अपने माइंड में नहीं लानी है। हमेशा ये सोचना है कि अगर पिछले बार कम नंबर आ भी गए तो भी कोई बात नहीं, हमेशा जो अगला स्टेप होता है वो एक नया चांस होता है, ठीक है। उसमें हम सारी चीज़ों को बदल सकते हैं। इलेक्शन में भी तो देखते हो, कोई कैंडिडेट हार भी गया है तो ऐसा तो नहीं है कि वो हर बार हारेगा ही, अगले इलेक्शन में हो सकता है वो रिकॉर्ड वोट से जीते। या कोई टीम किसी मैच में हार गई है तो इसका मतलब तो नहीं है कि अगले मैच में भी हारेगी, कम बैक करते हैं ना। तो कोई फर्क नहीं पड़ता कि आपके पिछली क्लास में कितने नंबर थे या पिछले टेस्ट में कितने नंबर थे, आज की क्या सिचुएशन है भाई वो देखनी है बच्चों, ठीक है। तो पॉजिटिव एटीट्यूड ज़रूर रखना है, साथ ही साथ भाई प्रेजेंटेशन ऑफ पेपर बहुत ज़रूरी है, ठीक है। यानी कि बहुत सारे बच्चे बहुत पढ़ लेते हैं, तैयारी भी कर लेते हैं और पेपर में बिल्कुल रेडी रहते हैं करने के लिए, लेकिन पेपर को प्रेजेंट करना, आप सोचो कि एक ऐसा पर्सन आपका पेपर चेक कर रहा है जिसके पास ऑलरेडी बहुत सारे पेपर हैं, है ना, उसमें अगर आप ऐसा लिखोगे कि उसको समझ भी नहीं आ रहा है या बहुत मैसी सा है, तो उसके माइंड में क्या इंप्रेशन जाएगा कि क्या नंबर दें इसको। दूसरी तरफ आप इतना अच्छा लिखो कि उसको लगे कि चलो अच्छा किया हुआ है और वो जल्दी जल्दी क्या दे आपके नंबर, जहाँ पर आपके थोड़े कम आने हो वहाँ पे दो चार आपको फालतू ही देकर वो चेक करे उसको। तो प्रेजेंटेशन ऑफ पेपर भाई बहुत ज़रूरी है। जहाँ पर कोई इम्पोर्टेंट पॉइंट आए उसको हाईलाइट कर दो, थोड़ा सा हाईलाइटर से नहीं, मतलब थोड़ा सा अलग से लिखना है उसको, ऐसे नहीं कि छोटे ही स्पेस में सब कुछ लिख दिया है। आपको पता है कि ब्लैक पेन और ये हाईलाइटर ये सब मना है आपके पेपर में, तो हाईलाइट वैसे नहीं करने हैं, बट लेकिन प्रॉपर स्पेस दे के क्वेश्चंस को सॉल्व करो, ठीक है। और जब आप लिख लिख के प्रैक्टिस करोगे ना तो आपकी हैंड राइटिंग तो वैसे ही इम्प्रूव हो जाएगी। तो जब आपकी हैंड राइटिंग इम्प्रूव है और उसको आप एग्ज़ाम में भी अच्छे वे में करोगे तो एग्जामिनर तो भाई वैसे ही खुश हो जाएगा।
आप सोचो हमने लिखा है नहीं, बस चीज़ों को पढ़ा है, हाथ फोल्ड करके तैयारी करी है। अब लिखने की भी इतनी हैबिट है नहीं, एक तो पेपर पूरा करने में दिक्कत आएगी, दूसरी भाई राइटिंग इतनी ख़राब होगी। तो इसीलिए भाई जो रिटन प्रैक्टिस है उसके बहुत सारे फ़ायदे हैं। एक तो आपकी एग्जामिनेशन की प्रिपरेशन साथ के साथ हो रही है, दूसरा हैंड राइटिंग इंप्रूव हो रही है, ठीक है। और जब हाथ लिखते हैं ना तो माइंड भी उसके साथ सिंक्रोनाइज होता है। तो पेपर को प्रेजेंट करने का तरीका भाई बहुत अच्छा होना चाहिए, ठीक है ना। हम भी एज ए टीचर जब बच्चों के पेपर चेक करते हैं तो जिसका पेपर अच्छा होता है ना, मतलब कई बार ऐसा होता है कि बहुत सारे पेपर रखे हैं तो हम ऐसे ढूंढ के निकालते हैं कि चलो अच्छा पेपर कौन सा है, अच्छा मतलब प्रेजेंटेबल वे में कौन सा है, क्योंकि चेक किए बिना तो पता नहीं कि भाई रॉन्ग है या राइट है क्वेश्चन, लेकिन दिखने में सुंदर या किसने पूरे अच्छे वे से लिख रखा है वो पेपर टीचर कोशिश करता है निकालने की या चेक करने की, है ना। तो पेपर को रखो हमेशा प्रेजेंटेबल। तो भाई ये सारे टिप्स, यानी कि सबसे पहले सिलेबस का पता होना, कहाँ से पढ़ना है ये पता होना, अपने आसपास के डिस्ट्रैक्शन को दूर कर देना। नहीं करोगे तो भाई टाइम निकल जाएगा और फिर पछताओगे, फिर लगेगा कि काश हमने उस टाइम तैयारी क्यों नहीं शुरू कर दी, या मैं क्यों गया वहाँ पर, या क्यों टाइम वेस्ट किया। तो उस चीज़ों को पहले ही छोड़ दो ना। तीसरी बात है रिवीजन, बार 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 रिवीजन करनी है। ऐसा नहीं कि एक बार हो गया सिलेबस हो गया पूरा ठीक है, दूसरी बार रिवाइज हो गया, टेस्ट हो गया ठीक है, भाई बार बार रिवीजन करनी है, कम से कम तीन बार, चार बार, पांच बार पूरा का पूरा रिवाइज करो, लेकिन इम्पोर्टेंट, ठीक है, पूरा सिलेबस नहीं। जब आपको पता है कि ये इंपॉर्टेंट पार्ट है, सैंपल पेपर में ये क्वेश्चन बार बार रिपीट हो रहे हैं, NCERT के सारे क्वेश्चन एग्जाम्पलर के, वो ये नहीं कि सारी बुक्स इकट्ठी कर लो और उनको करो। तो आपको रिसोर्स पता होना चाहिए कि इसी चीज़ को मुझे बार बार रिवाइज करना है। फिर भाई पॉजिटिव एटीट्यूड, पॉजिटिव एटीट्यूड तो अपने आप ही आ जाएगा जब हम इतनी मेहनत करेंगे तो माइंड तो यही कहेगा ना कि तैयारी है पूरी, भाई करो एग्जाम अच्छी तरह, और वो भी प्रेजेंटेबल वे में, यानी कि अच्छी तरीके से। तो ये तो थे कुछ टिप एग्जाम से रिलेटेड। उससे पहले हम डिस्कस कर चुके हैं किस किस के बारे में, हमारे सिलेबस के बारे में, रिड्यूस सिलेबस के बारे में। सैंपल पेपर भी भाई मैंने आपको बताए थे बच्चों की ऐसे ऐसे क्वेश्चंस आते हैं, तो ऐसे ऐसे सैंपल पेपर मैं आपको और भी करवाऊंगी। तो आप अपनी तैयारी डेली करते रहिए और जो भी आपकी बुक है भाई उसको अच्छी तरह करिए। तो इन टिप्स को करिए फॉलो। आपको एग्जाम में भाई अबव 95 भी नहीं, मैं तो उससे ऊपर ही बोलूँगी, लाने से कोई नहीं रोक सकता। तो ऑल द बेस्ट बच्चों, ले-, लाइए अपने अच्छे अच्छे एग्जाम और wish you a happy Diwali and bye bye.